Hello and Welcome Back और आज किस वीडियो में हम बात करेंगे Reinforcement Learning के बारे में अब Reinforcement Learning का जो Basic Overview है वो इतना सा है कि इसके अंदर जो हमारा ML Model होता है यानि कि Machine Learning Model होता है वो train किया जाता है To Make Decisions Based on Trial and Error यानि कि Previous जो हमारी दो Learning Techniques थी Supervised Learning और Unsupervised Learning वो क्या करती थी वो हमारे Data के बेस्ट पर Decision लेती थी But Reinforcement Learning के अंदर आप यू मान जकते हैं कि इसके अंदर हमारा Data हमारे पास होता ही नहीं है इसके अंदर जो हम Decision लेते हैं वो हम Trial and Error के बेसिस पर लेते हैं जिसे आप लोग Hit and Trial Method भी बोलते हैं अब इसको मैं Detail में बताऊँ है इस वीडियो के अंदर जो हमारी Reinforcement Learning है जब वो Action लेती है तो उन Actions के उपर जो है वो Feedback Receive करती है अब Feedback Receive करने से होगा क्या वो जो उसने Action लिया है हमारे ML मोडल ने या फिर मैं बोल सकता हूँ जो उसने Decision लिया है अगर वो Action सही है तो उसको जो है Reward मिलते है Correct Decisions के लिए और अगर वो Decision गनत है तो उसको जो है Penalty Points जो है मिलते है For Making an Incorrect Decision तो यह Basically आपका Trial and Error से सीखते है यानि यह अपना कुछ Output देगी आपको कुछ Decision देगी अगर आपको लगता है कि वो Output सही है तो आप उस Algorithm को Reward Generate करोगे Reward का मीनिंग है या आप कुछ Plus Points जो है उसको Generate करेंगे या फिर Plus Point उसको हम देंगे अब Plus Point देने से होगा क्या In future अगर उसी टास्क से Related कोई Decision अगर Machine को Predict करना है तो वो अपनी History में देखेगी और उसको पता चल जाएगा कि मैंने इस Decision को लिया था on the basis of these parameters और मुझे Reward मिला था और अगर किसी चीज को Reward मिलता है तो वो Individual हो या Machine हो तो वो Same Task को जो है बार-बार करती है और अगर Decision गलत है तो हम उसे Penalty प्रोवाइड करते हैं जिसे हम बोल सकते हैं Negative Marks प्रोवाइड करते हैं जिससे जो है Machine को पता चल जाता है कि मुझे इसका ये Decision नहीं देना था और वो In Future उन Penalty's के basis पे जो है उन Circumstances पे उन Parameters पे Wrong Decision नहीं प्रोवाइड करेगी जैसे जैसे वो Trial and Error Method Implement करती जाएगी Different Circumstances पे Different Parameters पे और उसके basis पे जो है कोई भी Trainer या Instructor उसको Action के basis पे Feedback प्रोवाइड करेगा Feedback वो प्रोवाइड करेगा Reward या Penalty की Form में और उन Reward Penalty's के Combination से जो है हमारी जो Machine है हमारा जो Reinforcement Learning का Model है वो जो है Automatically सीथता चला जाता है और Futures में Better Decision ले सकता है अब ये जो है Basically आपका यूज किया जाता है Game Playing में, Robotics में या फिर Control Systems में अब इसका एक बहुत ही अच्छा और प्यारा Example है आपने AI बेस जितने भी Game देखे होंगे जो की Computers Play करते हैं तो ये मैंने आपको मेरी Previous Videos के अंदर भी बताया है जो भी Game Computer Automatically Play कर रहा है उसके अंदर AI जो है Provide किया गया है अब AI किस तरीके से काम कर सकता है और Reinforcement Learning ही क्यों काम करता है उन AI या Computer Games में उसका ये Example है हमारा Trial and Error Method Example Chess का मैंने Previous Videos में भी लिया था और मैं यहां पे भी Chess के साथ ही Stick रहूँगा कि आप देखिए जैसे आपने यानि कि Human ने कोई अपनी Move चली Chess के Board पे उसके बाद जो है हमारी Machine जो है एक Move चलती है और अगर उस Move के basis पे Human उसको जीत जाता है उस Game को या उस Game के Move को Overcome कर लेता है Overout कर लेता है तो Machine जो है आप ध्यान से अगर चेक करेंगे तो Next Time वो Same Move नहीं चलेगी यानि कि यहां पे क्या हुआ Chess के Model के अंदर जो हमारा AI लगा हुआ है जो Computer है जो हमारे उसके अंदर Permutation Combinations है Moves के Chess Board पर उस पे जो है हमारे AI ने हमारे Model ने एक Try and Move चला उसके Basis पे Human ने मान लेजिए उस Move को Cut Down कर दिया और Human जो है उस Game को जीत रहा तो यहां पे क्या हुआ उस Try and Move पे हमने उसको क्या दिया एक तरीके से Seed Back दिया या फिर हम बोल सकते है उसको Penalty Provide की और उस Penalty के Basis पे हमारी Machine सीख जाएगी कि उसे ये Move नहीं चलना था और In Future वो उस Move को नहीं चलनेगी और इसी का अगर Opposite Case अगर हम डिरेक्टी लेते हैं अगर वो Move लेती और अगर हम उस Game को हार जाते हम उस Game को लूज कर जाते तो Machine के रही क्या था एक तरीके से Reward System था Reward Point था जिससे Machine जो है उन Moves को In Future यूज कर सकती है तो Reinforcement Learning की ये कुछ Applications है जो की Game Playing के अंदर हम यूज करते हैं जहापे भी AI Based Games होते हैं Computer Based Games होते हैं Robotics में हम इसका यूज करते हैं अब ये जो है बिल्कुल उसी तरीके से जैसे छोटे से बच्चे को एक Crawling Baby को जो है हम नई Skills सिखाते हैं कुछ Behaviour सिखाते हैं और उन Behaviour के बैसिस पे जो है हम उस Small Baby को Small Children को जो है Rewards देते हैं जैसे कि अगर हमने उसको बोला कि आप इधर से इधर चनके आईए और अगर वो सही डिरेक्शन में मूव करता हूँ अगर वो बच्चा आता है तो हम उसको कुछ टॉफी प्रोवाइड करते हैं जोप्लेट्स प्रोवाइड करते हैं क्लैपिंग प्रोवाइड करते हैं या फिर मैं बोल सकता हूँ ओप्रेशेशन जो हम उसको देते हैं तो ये जो अप्रेशेशन है ये उस स्मॉल स्वाइड के लिए क्लत हा ये उसके लिए रिवॉर्ड सिस्टम होता है और इसी तरह अगर वो hpй गनत काम कर देता है गनत काम इंदासेंस कि जो उसके करना यह था directly वह वह नहीं कर रहा है तो उसको जो हम क्या करते हैं डांट लगाते हैं या फिर हम फिर शाउट आउट करते हैं तो शाउट आउट करने का मेनिंग है कि हम जो है उस बच्चे को जो है penalty point provide कर रहे हैं negative point provide कर रहे हैं तो इसी तरीके से जो है हम अपने reinforcement learning के machine learning model को भी ज लता के अंदर क्या है directly फिर हमने इस robot से पूछ रख़ा है क्या यह apple है क्या यह apple नहीं है तो simply इन दो टमझ में हमने robot से पूचा हुआ है हमारे robotics AI modelी मडल थे पूच रहे क्या यह apple है नहीं है तो यह जो है इस process को जो है अपने environment में लेके जाएगा अपने agent के पास लेके जाएगा agent basically इतना सा होता है जो कि क्या करता है आपको output के base पे जो है यानि कि outside जितनी भी चीज़े हैं environment में उसके basis पे आपको कुछ action provide करता है तो वो उसने अपने इस model training phase में भेजा और यहाँ पे जो है मान लीजी कि हमने उससे पूछा apple है या नहीं और उसने जो है मान लीजी कहा कि apple है और जब यह apple है हमें दिख रहा है यहाँ पे कि apple है तो यहाँ पर क्या किया किसी trainer ने इसको क्या कर दिया प्लस में पॉइंट दे दिया प्लस वन और अगर मान लीजी इसने आउटपुट दिया होता कि यह apple नहीं है तो हम इसको फिर एक पॉइंट देते that is penalty point that is minus one तो यह plus one minus one जो है यह हमारा reward penalty system होता है अब next time जब उस similar pattern का कोई भी item कोई भी fruit आप उसे दिखाएंगे तो machine क्या करेगी it is an apple यह basically क्या कर दिया simply predict कर देगी कि यह apple है तो आप देखिए हमारी supervised learning के अंदर क्या होता था supervised learning के अंदर हमारे पास input raw data होता था जिसके अंदर हमें क्या था input भी provide रहता था और output भी provide रहता था और इसी के opposite unsupervised learning के अंदर सिर्फ हमें input provide रहता था output provide नहीं रहता था और अब अगर आप देखेंगे reinforcement learning के अंदर तो reinforcement learning के अंदर क्या है ना ही हमारे पास कोई input है और ना ही हमारे पास कोई output है तो एक किस तरीकी से काम कर रहा है ये काम करना है हमारे trial and error method पे reward and penalty based system पे तो ये जो है हमारा complete overview है हमारे reinforcement learning का Thank you